जय हिंद, नमस्कार। आप देख रहे हैं Guru Ghantal. स्वागत करता हूं आप सभी का। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए Speaker of Lok Sabha के ऊपर कुछ इंपॉर्टेंट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन लेकर आया हूं। सबसे पहला सवाल यह है कि इनमें से वो कौन है जो Speaker of Lok Sabha को ओथ ऑफ एफर्मेशन दिलाता है, मतलब शपथ दिलाता है। आपके ऑप्शन कुछ इस प्रकार से हैं: president of India, chief justice of the supreme court, senior most member of the Lok Sabha, या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों, देखा जाए तो इन तीनों में से कोई नहीं है जो कि Speaker of the Lok Sabha को ओथ ऑफ एफर्मेशन दिलाता है। असल में एक टर्म है प्रोटेम स्पीकर। जो प्रोटेम स्पीकर होता है वो नई लोकसभा के जितने भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं उनको शपथ दिलाता है, और जो स्पीकर होता है उसको शपथ दिलाता है। Pro tem speaker usually president decide करता है, ठीक है, क्योंकि जब इलेक्शन होता है भारत में लोकसभा की, नई सरकार बनती है, ठीक है, नए सिरे से सब कुछ शुरू होता है, नई सरकार बनती है, नई मेंबर ऑफ पार्लियामेंट चुनकर आते हैं, तो देश का राष्ट्रपति यूजुअली क्या करता है, जब तक परमानेंट स्पीकर नहीं चुन लिया जाता तब तक लोकसभा के सबसे सीनियर मोस्ट मेंबर को, ठीक है, यूजुअली सबसे सीनियर मोस्ट मेंबर को प्रोटेम स्पीकर का दारोमदार देता है। वही pro tem speaker as a speaker के तौर पर काम करेगा जब तक कि फॉर अ टाइम बीइंग, जब तक परमानेंट स्पीकर सेलेक्ट नहीं हो जाता, जब तक डेप्यूटी स्पीकर सेलेक्ट नहीं हो जाता, और वही सबको शपथ दिलाएगा। तो याद रखिएगा, प्रोटेम स्पीकर का काम होता है ओथ एंड एफर्मेशन दिलाने का। किसको? इनको, जो Speaker of the Lok Sabha होते हैं। अगला सवाल यह है, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है about the Lok Sabha speaker? Lok Sabha speaker is elected by the Lok Sabha from amongst its member. ये करेक्ट है कि मेंबर के जितने मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं, जब नई लोकसभा गठित हुई और नए मेंबर ऑफ पार्लियामेंट आए, फ्रेश चुनाव हुआ, तो मेंबर के अमंग में से ही नया लोकसभा स्पीकर इलेक्ट किया जाता है। The date of election of Lok Sabha speaker is fixed by the president of India, ये भी करेक्ट है, ठीक है। M A Ayyangar was the first Lok Sabha speaker, ये इनकरेक्ट है। एम ए अयंगर हमारे देश के पहले लोकसभा स्पीकर नहीं थे, बल्कि जीवी मवालंकर हमारे देश के पहले लोकसभा स्पीकर थे, गणेश वासुदेव मवालंकर। दूसरे थे I M M A Ayyangar, तीसरे थे हुकम सिंह। और एक बात आप लोगों को और बता देना चाहता हूं, हमारे देश में अभी तक सत्रह स्पीकर हो चुके हैं, मतलब जो Om Birla सर हैं वो सत्रहवें स्पीकर हैं और हमारे देश में सत्रह में से आज तक दो बार महिला स्पीकर चुनी गई हैं, मीरा कुमार और सुमित्रा महाजन। पंद्रहवीं थी मीरा कुमार और सोलहवीं थी सुमित्रा महाजन, सत्रहवें हैं Om Birla. नाउ इनमें से वो कौन है जो लोकसभा के स्पीकर की सैलरीज एंड अलाउंसेस को फिक्स करता है? देश का राष्ट्रपति, देश की संसद, अकेले लोकसभा या सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया? इसका सही उत्तर है दोस्तों, देश की पार्लियामेंट डिसाइड करती है कि लोकसभा के स्पीकर की सैलरी क्या होगी। नेक्स्ट, इनमें से वो कौन है जो कि पार्लियामेंट की ज्वाइंट सेशन को कॉल कर सकता है? यूजुअली होता क्या है, मान लीजिए कि कोई ड्राफ्ट लोकसभा से पास हुआ, मतलब जब ड्राफ्ट पर सिग्नेचर होता है तब ना ड्राफ्ट, अ, बिल, मतलब मान लीजिए कोई बिल मैं पकड़ लेता हूं, कोई बिल अगर लोकसभा से पास हुआ राज्यसभा में जाकर अटक गया, राज्यसभा से पास हुआ लोकसभा में जाकर अटक गया, तो एक पर्टिकुलर टाइम के बाद जब राष्ट्रपति को लगता है कि भाई कोई सोल्यूशन निकल ही नहीं रहा गया, बिल अटका पड़ा गया, तो फिर देश का राष्ट्रपति, the president of India, joint session बुलाता है पार्लियामेंट की अंडर आर्टिकल 108 और कहता है भैया आओ, लोकसभा राज्यसभा दोनों मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बैठिए और बैठकर जो भी डेडलॉक है उसको सॉल्व करो, बिल को पास कराओ, मैं सिग्नेचर करूं, कानून बने। नेक्स्ट, लोकसभा का स्पीकर अपना रेजिग्नेशन किसको देता है? देश के राष्ट्रपति को, लोकसभा के डेप्यूटी स्पीकर को, देश के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को या प्रधानमंत्री को? तो सही उत्तर है दोस्तों, लोकसभा का speaker deputy speaker of the Lok Sabha को अपना रेजिग्नेशन देता है और अगर deputy speaker of the Lok Sabha को अपना रेजिग्नेशन देना है तो वो लोकसभा के स्पीकर को अपना रेजिग्नेशन देगा। तो मतलब ये दोनों आपस में एक दूसरे को रेजिग्नेशन दे सकते हैं अगर देना हो तो। Next, salary and allowances of the Lok Sabha speaker is charge on the, जो लोकसभा के स्पीकर की सैलरी और अलाउंसेस होती है इसको किस पे चार्ज किया जाता है? Contingency fund of India, consolidated fund of India, यहां पर दोस्तों ए एंड बी है बोथ, या इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर है दोस्तों कॉन्सोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया के अंडर लोकसभा के स्पीकर की सैलरी एंड अलाउंसेस को क्या किया जाता है? चार्ज किया जाता है। नेक्स्ट, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट गलत है about the tenure of the speaker of the Lok Sabha? He is no longer a speaker if he ceases to be a member of the Lok Sabha due to any reason. देखो भैया ये तो करेक्ट है। When the Lok Sabha dissolve, the speaker vacates his position simultaneously. ये इनकरेक्ट है, ये इनकरेक्ट है।
The speaker is the head of the Lok Sabha and also it representative. याद रखिएगा कि लोकसभा का जो हेड होता है वो स्पीकर होता है। Leader of the house of the people, leader of the Lok Sabha देश का प्रधानमंत्री होता है, लेकिन लोकसभा का हेड स्पीकर है, लोकसभा का रिप्रेजेंटेटिव स्पीकर होगा। When there is a deadlock in vote, the speaker can cast his casting vote to break the deadlock. Simple logic है कि अगर मान लीजिए कि कोई बिल है या, अ, कोई ड्राफ्ट या कोई रेजोल्यूशन जिसके ऊपर वोटिंग हो रही है एंड, अ, वोटिंग में 50-50% मतलब 50% लोग फेवर में है, 50% लोग फेवर में नहीं है, इस केस में डेडलॉक क्रिएट हो गया। उस डेडलॉक को खत्म करने के लिए स्पीकर बिल्कुल एंड में अपना एक वोट इस्तेमाल करता है जिसको कास्टिंग वोट कहते हैं, ताकि डेडलॉक को खत्म किया जा सके। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर 7 कि लोकसभा डिसॉल्व होने के बाद स्पीकर तुरंत अपनी पोजीशन को वेकेट नहीं करता। अगला सवाल है, इनमें से कौन सा statement about a power और function of the speaker of the Lok Sabha गलत है, करेक्ट नहीं है। When there is a deadlock in vote, the speaker can cast his casting vote to break the deadlock. ये तो हम लोगों ने अभी पढ़ा है। The speaker decide whether a bill is a money bill or not, ये भी करेक्ट है। The speaker of the Lok Sabha must resign from the membership of his party after being elected as a speaker. ये इनकरेक्ट है। ये अमेरिका में होता है कि अगर मान लीजिए कि, अ, उनकी पार्लियामेंट में कोई अगर स्पीकर बनना है तो सबसे पहले आपको अपनी पार्टी के मेंबरशिप से रिजाइन करना पड़ेगा। हिंदुस्तान में ऐसा नहीं है। हिंदुस्तान में जो Speaker of Lok Sabha होता है, ठीक है, उसको अपनी पार्टी की मेंबरशिप से रिजाइन करने की जरूरत नहीं पड़ती है। ठीक है, आप पार्टी के मेंबर रह सकते हैं, आपको पार्टी से रिजाइन करने की जरूरत नहीं है, इररिस्पेक्टिव कि आप Speaker of Lok Sabha हैं। The Speaker of Lok Sabha holds a higher rank than all cabinet ministers except Prime Minister and Deputy Prime Minister. ये करेक्ट है। तो आपको इनकरेक्ट बताना है तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। अगला सवाल, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट गलत है about the Lok Sabha speaker? Meira Kumar and Sumitra Mahajan are the only two women Lok Sabha speaker so far. ये करेक्ट है। मीरा कुमार और सुमित्रा महाजन, जैसा कि मैं बता चुका हूं, 15वीं रही मीरा कुमार, फिफ्टीथ लोकसभा स्पीकर, और सिक्सटींथ लोकसभा स्पीकर रही सुमित्रा महाजन, सेवनटीन्थ है आपकी Om Birla जो कि प्रेजेंट है। तो मीरा कुमार, सुमित्रा महाजन ही सिर्फ दो वुमेन स्पीकर रही हैं लोकसभा में अभी तक। जो लोकसभा के स्पीकर होता है उसका कार्यकाल 5 साल का होता है। अभी तक टोटल 17 लोकसभा स्पीकर रह चुके हैं, जैसा कि अभी मैंने डिस्कस किया। लेकिन whenever Lok Sabha dissolve the speaker resign from the post, ये इनकरेक्ट है। ऐसा बिल्कुल नहीं होता है कि जब लोकसभा डिसॉल्व होगी तो स्पीकर अपने पोस्ट से रिजाइन करेगा।
अगला सवाल, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट ट्रू नहीं है about the pro tem speaker? अभी हम लोगों ने जिनके बारे में पढ़ा पहले सवाल में, the speaker pro tem enjoys all the power that are conferred to the speaker, ये करेक्ट है। Speaker pro tem is appointed by the president, मैं बता चुका हूँ, ठीक है, प्रेसिडेंट ही बनाता है। Speaker pro tem is another term for deputy speaker of the Lok Sabha, ये इनकरेक्ट है। And usually it is the senior most member who is appointed as the speaker pro tem. ये सब मैं डिस्कस कर चुका हूँ पहले सवाल में। इसका सही उत्तर होगा speaker pro tem is another term for deputy speaker of the Lok Sabha, ये इनकरेक्ट है। अगला सवाल आपको बताना है, इनमें से कौन, इन तीनों में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। He or she hold the office during the pleasure of the president, ये आपका इनकरेक्ट है। तो भैया ना ऑप्शन नंबर ए हो सकता है, ना ऑप्शन नंबर सी हो सकता है, ना डी हो सकता है। इसका मतलब सीधे बी पर फोकस करो, थर्ड पे। If he or she intend to resign, the letter of his or her resignation has to be addressed to the deputy speaker. ये हम लोग पढ़ चुके हैं कि स्पीकर डेप्यूटी स्पीकर को रेजिग्नेशन देता है, डेप्यूटी स्पीकर स्पीकर को रेजिग्नेशन देता है। तो स्टेटमेंट नंबर थ्री ही सिर्फ करेक्ट है। एक बार सेकंड स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं। He or she need not be a member of the house at the time of his or her election but has to become a member of the house within six month from the date of his or her election. ये तो इनकरेक्ट है, क्योंकि हम लोग पढ़े हैं कि स्पीकर लोकसभा का ही मेंबर होता है। अगर आप लोकसभा के मेंबर नहीं हो तो फिर आपको स्पीकर नहीं बनाया जा सकता। तो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी। सिर्फ तीसरा स्टेटमेंट ही करेक्ट है, बाकी सब इनकरेक्ट है। नाउ इनमें से वो कौन से स्पीकर हैं जिन्होंने स्पीकर बनने के बाद अपनी पॉलिटिकल पार्टी से, जिस पॉलिटिकल पार्टी से वो बिलोंग करते थे, खुद को उस पॉलिटिकल पार्टी से डिसोसिएट कर लिया था? तो इसका सही उत्तर है नीलम संजीवा रेड्डी। ये स्पीकर बने और इन्होंने स्पीकर बनने के बाद अपनी पार्टी से अपने आप को डिसोसिएट कर दिया। जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमारे देश में ये जरूरी नहीं होता है कि आप स्पीकर बनने के बाद अपनी पार्टी से रिजाइन कर दो, अपनी पार्टी की मेंबरशिप को खो दो, ऐसा नहीं होता है। नीलम संजीवा रेड्डी जो बाद में जाकर हमारे देश के राष्ट्रपति भी बने। तो दोस्तों ये थे कुछ इंपॉर्टेंट सवाल जो मैंने आपके साथ डिस्कस किए Speaker of Lok Sabha के ऊपर। उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अपना प्यार बनाए रखिए, हेल्दी रहिए, सेफ रहिए, मस्त रहिए।